Good morning student, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल Achievement academy में। तो आज हम आए हैं chapter 13 जिसका नाम है sound, और इससे पहले आपको 12 यानी फ्रैक्शन यानी घर्षण chapter तक करवा दिया गया है। तो इस बार हम जो है chapter 13 और chapter 14 को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आपको सारे क्वेश्चन को जो है याद कर लेना है और ये आगामी एग्जाम के लिए आपके लिए काफ़ी उपयुक्त साबित होंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न साबित होंगे। तो चलिए आज का टॉप 30 क्वेश्चन उठाते हैं यहाँ से। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ध्वनि संचरित हो सकती है केवल ठोस में, या फिर सेकंड ऑप्शन है चढ़ने केवल द्रवों में, थर्ड है केवल वायु या गैसों में, या फिर ठोस द्रव तथा गैस तीनों में। तो ध्वनि जो है संचरण के लिए जो है वैसा कोई अथी नहीं है, तो इस वजह से यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ठोस द्रव और गैस तीनों में ध्वनि का संचरण होता है। ठीक है, तो ये जो है हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, चलिए यहाँ पर देख सकते हैं आंसर भी है। अप्रिय ध्वनि को क्या कहते हैं? संगीत, शोर, बल या इनमें से कोई नहीं। तो जब ध्वनि अप्रिय है तो इसे हम निश्चित तौर पे क्या बोलेंगे? शोर कहेंगे। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा शोर। अगला क्वेश्चन है, आवर्तकाल का मात्रक क्या होता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है मीटर, किलोग्राम या सेकंड या इनमें से कोई नहीं। तो आवर्तकाल का मात्रक जो है सेकंड होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, इनमें से किसके आवाज़ की आवृत्ति सबसे अधिक है? छोटे बच्चे की, छोटे बालक की, महिला की या पुरुष की? तो यहाँ पर राइट आंसर होएगा छोटी बच्चे की। ठीक है, और अगर बात किया जाए कि क्वेश्चन अगर आए कि बच्चों या फिर महिलाओं की आवाज़ें तीखी या पतली होती है तो ये क्यों? तो इसके पीछे वजह है कि महिलाओं या बच्चों का तारत्व जो है अधिक होता है, इस चलते जो है महिलाओं और बच्चे की आवाज़ें पुरुषों की आवाज़ की तुलना में जो है तीखी या पतली होती है। अगला क्वेश्चन है कि पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति कितनी है? तो वैसी ध्वनि जिसे हम लोग जो है सुन नहीं सकते हैं, तो ये जो है ध्वनियाँ हैं 20,000 हर्ट्ज से अधिक के ध्वनि को हम लोग बोलते हैं पराश्रव्य ध्वनि। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 20,000 हर्ट्ज। ठीक है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर 2000 हर्ट्ज लिखा हुआ है, गलत लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर लेकर चलना 20,000 हर्ट्ज से अधिक की ध्वनि को जो है हम लोग क्या बोलते हैं, पराश्रव्य ध्वनि। अगला क्वेश्चन है, हमें कोई ध्वनि सुनाई देती है इसका पीछे कारण क्या है? तो हमें कोई ध्वनि सुनाई देती है इसके पीछे का मुख्य कारण है कंपन। जब कोई वस्तु कंपित होती है तो उससे ध्वनि उत्पन्न होती है। सो राइट आंसर is यहाँ पर सी हो जाएगा, कंपन। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है, मानव के कानों के लिए श्रव्यता परास क्या है? यानी मनुष्य जो है कितना से कितना हर्ट्ज तक की आवृत्ति वाले कंपनों को सुन सकती है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। सो यहाँ पर ऑप्शन ए is right. ठीक है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। चलिए अगला क्वेश्चन है, अवश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति कितनी होती है? तो अवश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति यहाँ पर हो जाएगा 20 हर्ट्ज से कम। 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति की ध्वनि को हम लोग क्या बोलते हैं? इसे हम लोग बोलते हैं ध्वनि की अवश्रव्य ध्वनि। अगला क्वेश्चन है, कंपन का एसआई मात्रक, कंपन आयाम का एसआई मात्रक क्या होता है? मीटर, किलोग्राम या सेकंड। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कंपन आयाम का एसआई मात्रक मीटर होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, आवृत्ति का मात्रक क्या होता है? ऑप्शन आपका है मीटर या फिर मीटर प्रति सेकेंड या फिर हर्ट्ज या फिर सेकेंड। तो आवृत्ति का मात्रक जो है हर्ट्ज होता है। ठीक है, चलिए आज का जो है अलेवेंथ क्वेश्चन है, ध्वनि की प्रबलता किस पर निर्भर करती है? तो ध्वनि की प्रबलता जो है, ध्वनि कितना प्रबल होगा यह उसके आयाम पर निर्भर करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? तो ध्वनि तरंगों की प्रकृति जो है अनुदैर्ध्य होती है। ठीक है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति अनुदैर्ध्य होती है। अगला क्वेश्चन है, पराश्रव्य तरंगे मनुष्य द्वारा, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पराश्रव्य तरंगे मनुष्य द्वारा जो है कभी आ, सुनी नहीं जा सकती। सो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बी। चलिए आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, शिकार परभक्षियों या बाधाओं का पता लगाने के लिए चमगादड़ जो है किस परिघटना का प्रयोग करते हैं? तो ये जो है जब चमगादड़ वगैरह हैं या फिर कोई डॉल्फिन है तो ये जो है क्या करते हैं, प्रतिध्वनि का निर्धारण करते हैं। अर्थात तो ये जो है प्रतिध्वनि इतना तेज से करते हैं जिससे कि आसपास अगर कोई बाधा होती है या रुकावट होती है तो ये जो है आसानी से समझ जाते हैं कि आगे कहाँ से हमें निकलना है। ठीक है, कहाँ पे रास्ता ब्लॉक है, कहाँ पे रास्ता खुला है। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता है। चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता, इसके पीछे क्या कारण है? ऑप्शन है वायुमंडल की अनुपस्थिति की वजह से, कि चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण के वजह से, या ध्वनि तरंगों की तीव्रता कम होने के कारण। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण जो है वहाँ ध्वनि का संचरण नहीं हो पाता। सो इसी वजह से अगर वहाँ पे आ, कोई विस्फोट भी सुनाई नहीं पड़ता। तो इस तरीक़ा से अध्याय यानी chapter 13 ध्वनि जो है इसमें 15 क्वेश्चन को हमने कवर किया। अब चलते हैं chapter 14 में। चलिए तो चलिए आज का जो है chapter 14 जिसका नाम है विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव। ठीक है, विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव। तो इसमें जो है फर्स्ट क्वेश्चन है, जब चालक विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो विलयन के रंग में परिवर्तन हो जाता है, तो यह संकेत करता है। तो यहाँ पर ऑप्शन है विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का, विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव का, या विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का, या विद्युत धारा के तड़ित प्रभाव का। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का। ठीक है, फिर से ऑप्शन देख लेते हैं। जब चालक विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित हम लोग करेंगे तो उसके विलयन में रंग का जो है परिवर्तन हो जाता है। यह जो है विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव की वजह से होता है।
हमारा सेकंड अगला क्वेश्चन है, विद्युत धारा के किस प्रभाव का उपयोग विद्युत बल्ब में होता है? तो विद्युत धारा के यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा उष्मीय प्रभाव का प्रयोग जो है, उपयोग जो है विद्युत बल्ब में किया जाता है। विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का उपयोग जो है विद्युत बल्ब में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी धातु है जिसे विद्युत लेपन द्वारा किसी वस्तु को चमक को बढ़ाया जा सकता है? तो किस धातु, कौन सा धातु है जिसे विद्युत लेपन के द्वारा वस्तु को चमक बढ़ाता है? किसको हम लोग अगर लेपित करेंगे तो ये जो है दूसरे वस्तु का जो है चमक बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्रोमियम, है ना। क्रोमियम की वजह से जो है दूसरे वस्तु पे जब हम लोग विद्युत लेपन करेंगे तो उसमें चमक आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों को संरक्षित करने के लिए लोहे के डिब्बे पर किस धातु की विद्युत लेपन किया जाता है? तो खाद्य के पदार्थों को संरक्षित रखने के लिए टीन के डिब्बों में जो है आ, हम लोग जो है उसमें क्या किया जाता है, धातु का जो है विद्युत लेपन किया जाता है। अन्यथा जो है टीन में अगर नहीं किया जाए विद्युत लेपन तो टीन जो है रिएक्शन कर लेगा ऑयल के साथ। तो ये जो है अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इनमें से कौन विद्युत धारा का सुचालक है? ऑप्शन है लकड़ी, रबर, कागज या पीतल। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा अन्य सभी जो है विद्युत के कुचालक हैं, लकड़ी, रबर और कागज, जबकि पीतल जो है विद्युत के सुचालक हैं, इस वजह से राइट आंसर हो जाएगा पीतल। अगला क्वेश्चन है, साइकिल के हैंडल तथा पहियों के रिम को चमकदार बनाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्रोमियम, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा क्रोमियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा घोल विद्युत का सुचालक है? नींबू का रस, नल का रस, सिरका या खाद्य तेल? तो राइट आंसर हो जाएगा नींबू का रस, ठीक है, नींबू का रस। तो इसका जो है पीएच मान two five two point two होता है। तो उसमें चल अगला क्वेश्चन में चलते हैं, विद्युत धारा उत्पन्न करता है, विद्युत धारा उत्पन्न करता है तो विद्युत धारा जो है तीनों विद्युत के उष्मीय, चुंबकीय एवं रासायनिक, तो तीनों जो है प्रभाव विद्युत धारा की वजह से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन सा विद्युत धारा का कुचालक है? पारा, सिरका, आसुत जल या नमक का विलयन? तो विद्युत धारा का कुचालक इसमें हो जाएगा आपको आसुत जल, ठीक है, आसुत जल। तो इसके बारे में बताया जा रहा है यहाँ पर, आप ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ विद्युत का हीन चालक है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आसुत जल, ठीक है, आसुत जल। अगला क्वेश्चन है, बिजली मिस्त्री हाथ में रबड़ के दस्ताने पहनकर काम करता है क्यों? क्योंकि ऑप्शन यहाँ पर सामान पकड़ने में सहायता होती है इस वजह से, या फिर हाथ में जलन नहीं होती इस वजह से, या फिर हाथ में बिजली का झटका नहीं लगता इस वजह से, या हाथ में घर्षण नहीं होता। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी, हाथ में बिजली का झटका नहीं लगता है। अगला क्वेश्चन है, लोहे के पुलों को जंग से बचाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? तो लोहे के पुलों को जंग से बचाने के लिए जिंक का जो है विद्युत लेपन किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का कुचालक है? तो यहाँ पर ऑप्शन है तांबा, लोहा, एल्यूमिनियम या रबड़। तो यहाँ पर तांबा, लोहा और एल्यूमिनियम जो है ये जो है आ, सारे के सारे धातु हैं, इस वजह से ये विद्युत के सुचालक हैं, जबकि रबड़ जो है विद्युत का कुचालक है। अगला क्वेश्चन है सेकंड लास्ट क्वेश्चन, वह पदार्थ जो अपने से होकर विद्युत धारा को प्रवाहित होने देते हैं वे विद्युत के क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है विद्युत के कुचालक, विद्युत के सुचालक अथवा द्रव के चालक अथवा द्रव के कुचालक। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा विद्युत के जो है सुचालक, ठीक है। और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, जो पदार्थ अपने से होकर विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित नहीं होने देता है उसे क्या कहते हैं? विद्युत के हीन चालक, विद्युत के सुचालक या विद्युत के कुचालक या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा विद्युत के हीन चालक, यानी आसानी से प्रवाहित नहीं होने दे रहे हैं। अगर बिल्कुल ही नहीं प्रभावित होने जाएंगे तो विद्युत के कुचालक कहलाएंगे, लेकिन आसानी से नहीं प्रवाहित होने दे रहे हैं अर्थात वो विद्युत के हीन चालक है ना कहलाएंगे। तो इस तरीका से आज का ये जो है टॉप थर्टी क्वेश्चन जो है आपका समाप्त हुआ। तो अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आए तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जो है लाइक ज़रूर कर दें, और अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आए तो कृपया कमेंट में लिख दें, तो आपको इसका आंसर दे दिया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।